Hello, hello.
ये जो पब्लिक है ये सब जानती है, पब्लिक है। ए बाबू, ये पब्लिक है, पब्लिक।
नागलोई जाट विधानसभा के वार्ड नंबर 48 गुरु हरकिशन नगर में मैं आ पहुंची हूं जानने के लिए कि यहाँ के क्या मुद्दे हैं। चूँकि इस इलाके की बात करें तो सड़कें यहाँ की चौड़ी हैं, घरों की बात करें तो घरों के साइज़ भी यहाँ पर बड़े हैं, लेकिन जो समस्याएं हैं क्या वो बुनियादी ही हैं? जो समस्या हमें दिल्ली के और दूसरे वार्ड्स में देखने को मिलती हैं, क्या वही समस्याएं हमें यहाँ भी देखने को मिलेंगी? चलिए जानते हैं कि गुरु हरकिशन नगर का क्या हाल है और क्या यहाँ की दिक्कतें हैं। तो चलिए मेरे साथ। सर, नगर निगम के चुनाव है, ऐसे में क्या दिक्कतें हैं इस इलाके की?
बैक लेन्स में इतना कूड़ा है, कोई उठाने को तैयार नहीं है। मैंने कूड़े वाले जब आए उनको रिक्वेस्ट करी उठाने के लिए, झाड़ू लगा रहे थे, ऐसे यार ये जो पूरे बड़े बड़े पत्थर पड़े हैं ये भी उठा दो, ये हमारा काम नहीं है, इसके लिए आप वहाँ पे फ़ोन करिए। तो कम से कम अगर उनको एलोकेट किया है, ऑफिस ने कहा है कि आप आए यहाँ पे, तो पूरा काम करके जाए ना। और वो भी फ़ोन करना पड़ता है। Why don't they do it themselves automatically?
Phone करके बुलाना पड़ता है।
फ़ोन करके बुलाना पड़ता है और फ़ोन करने के बावजूद भी वो पूरा काम नहीं करते हैं।
नगर निगम की गुरु हरकिशन नगर में क्या क्या समस्या है?
गुरु हरकिशन नगर में सीवर की प्रॉब्लम है, सफाई की प्रॉब्लम है, कोई बिल्डिंग बनती है उससे कॉरपोरेशन वाले आते हैं, पैसे ले जाते हैं।
पहले वाले तो काम करने में दिक्कत ही, मतलब कोई करता नहीं था काम। अभी ये सन्नी खेड़ा जी खड़े हुए हैं, अभी इनसे काफ़ी उम्मीद है। ये काम मतलब पार्टी ना रह के बहुत काम करते थे, आने वाले टाइम में और काम करेंगे।
अरे रोहित शेट्टी।
पास्ता को लगाओ इटालियन तड़का, Smith and Jones pasta masala, very very tasty.
सड़कें मैडम ये देखो, ये रोड भी पहले खोद के रखी थी, 2 साल पड़ी रही ऐसे ही, किसी ने कोई रिपेयर नहीं की, कुछ नहीं की। जाके कंप्लेंट करते थे विधायक जी से, कोई सुनवाई नहीं थी यहाँ पे।
इतना गंदगी है कि आदमी बीमार हो जाएगा इतना कि आप जाओगे दूर से भाग जाओगे आप देख के कि कितनी गंदगी यहाँ पे।
वॉशरूम क्लीन करने के लिए कोई नहीं आता?
कहाँ आता, कोई नहीं आता ना कोई। इतना इतना कभी कभी पानी भर जाता वो उसके अंदर लेटरिन में होता है जहाँ पे वो है। हाँ, कोई मतलब ढंग से कोई है ही नहीं है सफाई करने वाला। हम ही लोग मार्केट वाले कराते हैं सफाई, ये डॉक्टर से करवाते हैं, पैसा से सब हम लोग मिल के देख के करवाते हैं।
दिक्कतें एक नहीं है, कई दिक्कतें हैं यहाँ। हमने यहाँ पर पिछली बार यहाँ के विधायक जी भी आए थे, उनसे भी हमने रिक्वेस्ट की कि हमारे ये पेड़ों की छटाई की जाए, यूरिन साफ़ करवाया जाए। उन्होंने किसी को ऑर्डर भी दिए पर कोई फॉलो नहीं, कोई कुछ नहीं, कोई कार्य नहीं हुआ यहाँ। ये रैंप भी टूटा हुआ है पूरा, ना यहाँ पर कोई बैठ सकता है ना कोई आ सकता है। गंदगी इतनी ज़्यादा है, पूछो मत, हद से ज़्यादा गंदगी है इस एरिया में।
मच्छरों के लिए कोई छिड़काव नहीं होता जी।
कोई छिड़काव नहीं मैम यहाँ।
मच्छर रात को, मेरे को पता है मेरी शॉप पे कितना मच्छर के लिए लोग आके सामान लेके जाते हैं और परेशान है, यहाँ पूरा एरिया परेशान है।
नालियों की सफाई होती नहीं है, गटर भरे रहते हैं, बार बार कंप्लेंट करने पे भी कोई सुनवाई नहीं है।
हम अपने सब खुद साफ करवाते रहते हैं स्वीपर से, फिर भी इतनी गंदी हालत है कि वो देखने के वो दिल जा ही नहीं सकते अंदर।
देख रहे हो आप, नीचे camera low, look at this, this is the दिक्कत इन नगर निगम। नालियाँ भरी हुई है और क्या, नालियाँ मच्छर, तो जितना ज़्यादा नालियाँ होगा उतना फ्लीड होगा, उतना प्रॉब्लम होगा, है ना। तो इससे एटमॉस्फेयर ख़राब होगा, सब कुछ गलत होगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये सफाई होनी चाहिए।
तो जितना भी हमारा काम कराया आज तक पार्टी में ना रह के वो सन्नी खेड़ा जी ने कराया है। अब पार्टी में रहेंगे तो कितना काम कराएंगे, तो इसके लिए कोई ज़रूरत ही नहीं है।
अभी तो बेचारे आए भी नहीं, अभी कल परसों सफाई करवाया अभी।
अभी आए भी नहीं है तो इतना काम करते हैं, जब आएंगे तो क्या काम करेंगे।
तो मतलब जो पिछले निगम पार्षद रहे उन लोग, उनसे आप खुश नहीं रहे उनके काम से?
नहीं जी नहीं, विनय रावत जी कोई खुश नहीं रहा है।
उन्होंने तो बिल्कुल कोई काम ही नहीं किया मैम। अभी बेचारे जीते भी नहीं, देखिए परसों नरसों उन्होंने साफ कराया लेडीज़ बाथरूम और जेंट्स बाथरूम, कितना बुरा हाल है। अगर कोई आया जैसे आप ही कोई सामान लेने आ गए इस मार्केट में और खुदा न खास्ता अगर हो गए तो जाना जाओगे तो खुद ही वापस है, क्या ऐसी यार बाथरूम की हाल है।
तो देखिए यहाँ ये कटाई नहीं होती है, लोग खुद से करवाते हैं और साफ़ सफाई का नहीं है। आपसे भी पूछेंगे सर, आ जाइए, बता दीजिए सर क्या दिक्कतें हैं इस इलाके की, अगर गुरु हरकिशन नगर की बात की जाए तो।
मैम, इस इलाके की बात की जाए तो सबसे बड़ी टॉयलेट की दिक्कत है। हमें अगर मान लो बाथरूम आता है तो हम जा नहीं पाते, या तो बाहर रोड पे जाना पड़ता है। और पानी की तो है ही दिक्कत, यहाँ पे कोई है नहीं अरेंजमेंट्स।
पानी की भी दिक्कत है। अच्छा, सड़कों की मरम्मत की क्या यहाँ?
आप देख ही रहे हैं, सड़कें तो सारी ख़राब ही हैं। आप निकलेंगे आगे तो आपको अगर स्कूटी पे होंगे तो कड़कड़ कड़कड़ करके जाएंगे।
वार्ड नंबर 48 गुरु हरकिशन नगर की समस्याएं बाकी जगहों के जैसी ही हैं, बुनियादी हैं, जैसे कि नालियों की सफाई नहीं होती, कचरा उठाया नहीं जाता। यहाँ तक कि लोग इतना ज़्यादा परेशान हो गए हैं कि वो सोच रहे हैं कि इस बार बदलाव यहाँ पर हो। बदलाव की लहर इतनी ज़्यादा तेज़ है कि यहाँ परिणाम एक तरफा आ सकते हैं। चुनावों के जब परिणाम आएंगे तो हमें पता चल जाएगा कि यहाँ बीजेपी है, आम आदमी पार्टी है या कांग्रेस है। लेकिन लोगों की ये मांग है कि जो भी यहाँ से जीत कर आए वो उनसे जुड़ा रहे और उनकी समस्याओं को समझे। कैमरा पर्सन अश्विनी के साथ श्रुतिका, दिल्ली, india tv.